नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Nai Umang में। तो आज हम इस वीडियो के माध्यम से बात करने वाले हैं, अभी हाल ही में इंडियन नेवी में एमआर की भर्ती का नोटिफिकेशन है वो जारी हो चुका है और आपके फॉर्म अब वो 19 जुलाई से 23 जुलाई तक भरे जाएंगे, ये आप सभी को पता भी है। और जो उम्मीदवार फॉर्म भर रहे हैं उनका लगभग सभी के कमेंट आते हैं कि सर हमें इसका प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन पेपर है वो सोल्व हमें करवाइएगा। तो इस वीडियो के माध्यम से हम ये एक आपका इंडियन नेवी का जो एमआर की भर्ती है उसका एक Mock Test है वो हम सोल्व करने वाले हैं। तो इसकी अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, अदरवाइज आप नीचे दिए गए कमेंट बॉक्स में क्या कमेंट करके पूछ लेना, आपको वहाँ पे भी इसका लिंक दे दिया जाएगा। तो सबसे पहले बात करते हैं इसका एग्जाम पैटर्न वो क्या रहेगा। तो Indian Navy MR का एग्जाम पैटर्न क्या रहेगा, तो इसमें आपके तीन सब्जेक्ट से क्वेश्चन आएंगे, साइंस, मैथमेटिक्स और जनरल अवेयरनेस। पचास क्वेश्चन होंगे टोटल, पचास नंबर के होंगे, तीस मिनट का आपको समय दिया जाएगा, यानी तीस मिनट में आपको पचास क्वेश्चन करने हैं, ये आपको ध्यान रखना है। तो चलिए शुरू करते हैं आज के Indian Navy MR के इस ऑनलाइन प्रैक्टिस सेट को। पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। आपको बताना है कि मानव की टांग में पाई जाती है कौन सी हड्डी मानव मानव की टांग में पाई जाती है। फर्स्ट जो आपका पार्ट होगा वो सामान्य विज्ञान एवं गणित का होगा। तो कौन सी हड्डी है जो मानव की टांग में पाई जाती है, क्या आएगा इसमें? तो इसमें आएगा आपका फीमर आ जाएगा, ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट क्या आपका, निम्न में से कौन सा ऊर्जा का अक्षय स्रोत है? ऊर्जा का अक्षय स्रोत बताना आपको कौन सा है, क्या आएगा इसमें? जो भी आपको सही लगे वो आपको नोट डाउन कर लेना है, अदरवाइज आप क्या है इसको आराम से सुन भी सकते हो। तो इसमें आएगा हवा आ जाएगा, ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट क्या आपका, चंद्रमा पर एक व्यक्ति के भार पर क्या असर पड़ता है? चंद्रमा पर एक व्यक्ति के भार का क्या असर पड़ता है, यानी जब हम चंद्रमा पर जाते हैं तो हमारे वजन पर क्या असर पड़ेगा? तो क्या आएगा इसमें, जब हम चंद्रमा की तरफ जाते हैं तो हमारा वजन अब क्या है, घटेगा। तो ऑप्शन नंबर क्या आ जाएगा इसमें, सी। नेक्स्ट क्या आपका, विद्युत का सुचालक है, विद्युत का सुचालक है, क्या आएगा चार ऑप्शन में से? आपको पांच से सात सेकंड का समय भी दिया जाएगा। क्या आएगा इसमें? तो विद्युत का सुचालक क्या आएगा चार ऑप्शन में से? तो इसमें आ जाएगा तांबा। क्या आएगा इसमें? तांबा, ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट क्या, नेक्स्ट क्या आपका इसमें, जब हम धातु को गर्म करते हैं तो धातु का घनत्व पर क्या प्रभाव पड़ता है? जब हम धातु को गर्म करते हैं तो धातु के घनत्व पर क्या प्रभाव पड़ता है, आपको ये बताना है।
तो क्या आएगा इसमें? चारों ऑप्शन में से आपको बताना है सही जवाब क्या आ जाएगा। तो इसमें आएगा आपका अपरिवर्तित रहता है। क्या आएगा इसमें? अपरिवर्तित आ जाएगा इसमें। ऑप्शन नंबर क्या आ जाएगा? डी आपका बिल्कुल सही जवाब है, ऑप्शन नंबर बी आ जाएगा इसमें। नेक्स्ट क्या आपका, अब आपको बताना कि रबर की उत्पत्ति वो किससे होती है। रबर की उत्पत्ति किससे होती है बताइए चार ऑप्शन में से। तो रबर की उत्पत्ति है वो पेड़ से होती है। किससे होती है? पेड़ से। ऑप्शन नंबर क्या आ जाएगा इसमें आपका सही जवाब? पेड़ आ जाएगा, ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट क्या आपका, हाइड्रोजन का आइसोटोप क्या बताइए। क्वेश्चन नंबर सात में आपको बताना है कि हाइड्रोजन का आइसोटोप क्या आएगा इसमें। तो इसमें आ जाएगा ड्यूटेरियम आ जाएगा, ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट क्या आपका, निम्नलिखित निम्नलिखित धातु में से कौन सा धातु पैकेट में नहीं रखा जाता है बताइए। कौन सा धातु वो पैकेट में नहीं रखा जाता है? क्या आएगा इसमें? तो इसमें आ जाएगा sodium, option number A. Next क्या आपका, दूध को दही में परिवर्तित कौन करता है बताइए। दूध में दही को कौन परिवर्तित करता है? दूध में दही को कौन परिवर्तित करता है? तो इसमें आएगा लैक्टोबिलस। क्या आ जाएगा? लैक्टोबैसिलस आ जाएगा इसमें, ऑप्शन नंबर बी। छोटी चेचक के कारण बताना आपको क्या है। छोटी चेचक के कारण क्या आएगा इसमें? कौन सा आ जाएगा इसमें छोटी चेचक का कारण? तो इसमें आ जाएगा विषाणु, ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट क्या आपका, पौधों में पाए जाने वाले जाइलम और निम्न कार्य के जिम्मेदार होते हैं बताइए। पौधों में जो जाइलम पाया जाता है वो कौन से कार्य का जिम्मेदार होता है पौधे में, ये आपको बताना है। क्या आ जाएगा इसमें? क्या आएगा इसमें? पानी के परिवहन के लिए, ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट क्या आपका, कौन सी धातु विद्युत चुंबक बनाने में उपयुक्त होता है बताइए। कौन सी धातु है जो विद्युत चुंबक बनाने में उपयुक्त होती है, आपको ये बताना है। क्या आएगा इसमें? क्या आएगा इसमें? चारों ऑप्शन में से अगर बात करें सही जवाब की तो इसमें आपका जो सही जवाब होगा वो आ जाएगा तांबा, ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट क्या आपका, सूर्य ग्रहण कब होता है? सूर्य ग्रहण कब होता है?
तो चार ऑप्शन में से क्या आएगा इसमें? इसमें अगर बात करें सही जवाब की तो इसमें आ जाएगा ऑप्शन नंबर सी, जब चंद्रमा सूर्य और पृथ्वी के बीच से गुजरे, ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट क्या आपका x into x upon x का आपको बताने की मान क्या आ जाएगा इसमें, एक्स बटे में सॉरी एक्स इंटू एक्स बटे में एक्स का आपको बताना है मान क्या आएगा। तो जब इस समीकरण को सोल्व करेंगे तो इसमें आ जाएगा एक आ जाएगा, ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट क्या आपका, अगर थ्री एक्स प्लस में सत्रह इक्वल थर्टी टू है तो आपको एक्स का मान बताना है यहाँ पे क्या आएगा इसमें, थ्री एक्स प्लस में सत्रह इक्वल थर्टी टू है तो आपको एक्स का मान बताना है क्या आ जाएगा इसमें। इसको सोल्व करेंगे तो थ्री एक्स इक्वल बत्तीस माइनस सत्रह आ जाएगा इसमें, तो थ्री एक्स इक्वल पंद्रह, एक्स इक्वल क्या आ जाएगा इसमें पाँच आ जाएगा, ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट क्या आपका 24 मीटर लंबे और 16 मीटर चौड़े एक आयताकार लोन के चारों तरफ 2 मीटर चौड़े पद पथ बना हुआ है, तो पद पथ का आपको क्षेत्रफल बताना है क्या होगा। पद पथ का क्षेत्रफल बताइए क्या आ जाएगा इसमें, क्या आएगा चारों ऑप्शन में से, तो इसमें आएगा एक सौ छिहत्तर सेंटीमीटर, एक सौ छिहत्तर वर्ग metre, option number C. Next क्या आपका चार दस सोलह बाईस के बाद कौन सी संख्या आएगी, चार दस सोलह बाईस के बाद कौन सी संख्या आएगी चार ऑप्शन में से। ये आपकी क्या है, सीरीज है। जब अपन देखेंगे तो चार प्लस में छः दस होता है, दस प्लस में छः सोलह यानी प्लस छः हो रहा है, तो बाईस के आगे छः जोड़ देंगे अट्ठाईस आ जाएगा इसमें, ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट क्या आपका महत्तम समापवर्त्य मालूम करना आपको, इक्यासी और एक सौ सत्रह का आपको महत्तम समापवर्त्य बताना है कौन सा आएगा, महत्तम समापवर्त्य बताना आपको कौन सा आ जाएगा इसमें। शायद यहाँ पे इक्यानवा आना चाहिए था, ये मिस प्रिंटिंग भी हो सकता है, तो इसमें आ जाएगा तेरह, ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट क्या आपका ए अनुपात बी तीन अनुपात चार है और बी अनुपात सी छह अनुपात पाँच है, तो ए अनुपात बी प्लस सी का आपको बताना है कि मान क्या रहेगा, क्या मान रहेगा। तो अपन करेंगे ए अनुपात बी अनुपात सी, तो क्या इसमें ये जेड वाला वो लगेगा, इसमें तीन अनुपात चार है और बी और सी कितना है पाँच और छः, तो क्रॉस मल्टीपल करेंगे इसकी ऐसे पंद्रह आ जाएगा, बीस आ जाएगा, चौबीस आ जाएगा। अब आपको बताना है क्या आएगा इसमें, जब हम इसको काटे पीटेंगे तो क्या आएगा चार ऑप्शन में से, सोल्व कीजिए इसको। तो इसमें आपका जो सही जवाब होगा कौन सा आ जाएगा इसमें, तो इसमें जब इसको सोल्व करेंगे तो आएगा नौ अनुपात बाईस, ऑप्शन नंबर ए आ जाएगा इसमें, ऑप्शन नंबर ए आपका बिल्कुल सही जवाब। बढ़ते नेक्स्ट की ओर, दो संख्याओं का लघुत्तम समापवर्त्य यानी एलसीएम ग्यारह सौ चौंतीस है और महत्तम समापवर्त्य यानी एचसीएफ अठारह है, तो उनमें से एक संख्या एक सौ बासठ है, तो दूसरी संख्या आपको बतानी कौन सी आएगी इसमें, कौन सी आएगी दूसरी संख्या वो आपको बतानी है। तो क्या आएगा इसमें, जब इसको सोल्व करोगे आप तो इसमें आएगा आपका 126 आ जाएगी दूसरी संख्या, ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट संख्या आपका ए एक कार्य को पंद्रह दिन में पूरा करता है, बी उसी कार्य को तीस दिन में पूरा करता है, तो ए और बी दोनों मिलकर उस कार्य को कितने दिन में पूरा कराएंगे आपको ये बताना है। तो ए आ जाएगा, बी आ जाएगा, ए पंद्रह दिन में करता है, बी तीस दिन में, दोनों का एलसीएम आएगा तीस। तो एक दिन में कितना काम करते हैं वो, एक दिन में तीन काम करते हैं, यानी तीन टॉफी बनाते हैं मिलकर दोनों, तो उसी कार्य को कितने दिन में करेंगे, दस दिन में आ जाएगा। यानी टोटल कार्य कितना अपन का तीस है और तीस बटे तीन दस आ जाएगा इसमें, ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट क्या आपका निम्नलिखित भिन्न का शुद्धतम अंकीय मान चुनो, शुद्धतम अंकीय मान चुनना आपको, तो इसमें आ जाएगा ऑप्शन नंबर ए आ जाएगा आपका बिल्कुल सही जवाब। नेक्स्ट क्या आपका किसी वस्तु को एक सौ चालीस रुपये में खरीद कर एक सौ अड़सठ रुपये में बेचा गया, तो आपको लाभ का प्रतिशत ज्ञात करना है। यानी कोई वस्तु है उसको एक सौ चालीस रुपये में खरीद कर एक सौ अड़सठ रुपये बेचा गया, तो लाभ कितना हो गया, लाभ हो गया अट्ठाईस रुपये, और खरीदी कितने की थी, एक सौ चालीस की, तो अपन को लाभ ज्ञात करना है तो इंटू हंड्रेड कर देंगे इधर, तो इसको काटेंगे तो ढाई पाँच एक सौ चालीस होते हैं, पाँच कुम बीस का पाँच में सौ का भाग देंगे तो बीस आ जाएगा, तो इसमें ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट क्या आपका उस घन का आयतन ज्ञात करो जिसकी भुजा की लंबाई एक मीटर हो, यानी आपको उस घन का आयतन ज्ञात करना है जिसकी एक भुजा की लंबाई है वो एक मीटर हो। चार ऑप्शन में से क्या आएगा इसमें, तो चार ऑप्शन में से क्या आ जाएगा इसमें, ऑप्शन नंबर डी आ जाएगा, सभी के सभी आ जाएगा, सही है बिल्कुल। नेक्स्ट क्या आपका निम्नलिखित में से एक्स का आपको मान ज्ञात करना है, तो एक्स स्क्वायर माइनस सोलह एक्स प्लस में तिरसठ इक्वल जीरो, तो इसमें आपको एक्स का मान ज्ञात करना है। आपका समीकरण क्या है, एक्स स्क्वायर माइनस सोलह एक्स और प्लस में तिरसठ, तो आपको 16 के दो टुकड़े ऐसे करने हैं जिसका क्या है, गुणा करें तो तिरसठ आए और जोड़ें तो 16 आए, तो क्या आ जाएगा, 9 और 7 आ जाएगा इसमें, या फिर 7 और 9 आ जाएगा। तो ऑप्शन नंबर डी में दे रखा आपका बिल्कुल सही जवाब। अब आपका पार्ट नंबर टू स्टार्ट होगा जिसमें सामान्य ज्ञान के प्रश्न आएंगे, बिल्कुल आसान आसान क्वेश्चन। तो ऑस्कर पुरस्कार वो किस कौन से क्षेत्र में दिया जाता है? ऑस्कर पुरस्कार कौन से क्षेत्र में दिया जाता है? बिल्कुल आसान आसान क्वेश्चन आएंगे आपके इस तरह से। इसका प्रीवियस ईयर का कट ऑफ भी आज के आपको वीडियो इसका शाम तक आपको मिल जाएगा, आप वहां से इसकी प्रीवियस ईयर की कट ऑफ भी देख सकोगे। तो जो ऑस्कर पुरस्कार है वो सिनेमा जगत में दिया जाता है, ऑप्शन नंबर बी आपका बिल्कुल सही जवाब। नेक्स्ट उनके आपका निम्नलिखित में से कौन भारत का वित्त मंत्री नहीं रहा है? इनमें से चार ऑप्शन में से आपको बताना है कि निम्न में इनमें से कौन है वो भारत के वित्त मंत्री नहीं रहे हैं। तो पी चिदम्बरम थे वो रहे हैं, मनमोहन सिंह या डॉक्टर मनमोहन सिंह जो पहले पूर्व पीएम थे वो भी रहे हैं, और यशवंत सिन्हा भी रहे हैं। तो ऑप्शन नंबर सी आ जाएगा Shri Kamalnath, option number C. Next उनके आपका खिलाड़ी जीव मिल्खा का संबंध है वो किस खेल से है? यानी जीव मिल्खा का संबंध आपको बताना है कि कौन से खेल से है, चार ऑप्शन में से। और अभी एक करंट का क्वेश्चन भी है कि एक एथलीट का भी निधन हुआ था जो भारत के जाने माने एथलीट थे, कौन थे? मिल्खा सिंह। और यहाँ पे जीव मिल्खा है तो ये है गोल्फ से। ऑप्शन नंबर क्या आएगा इसमें? ए। कौन सी भाषा वो केरल में बोली जाती है इनमें से बताइए, कौन सी भाषा वो केरल में बोली जाती है? चार ऑप्शन में से क्या आएगा इसमें? तो इसमें आ जाए केरल में मलयालम बोली जाती है, ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट क्या आपका भारत के किस राज्य की उच्चतम साक्षरता दर बताइए, कौन सा स्टेट है जिसकी साक्षरता दर है वो उच्चतम है चार ऑप्शन में से? तो सभी को पता है केरल आ जाएगा इसमें, ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट क्या आपका भारतीय सशस्त्र सेनाओं के सर्वोच्च कमांडर कौन है बताइए, भारतीय सशस्त्र सेनाओं के सर्वोच्च कमांडर कौन होता है? तो भारत का प्रधानमंत्री होता है, ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट क्या आपका अंतरिक्ष में जाने वाले प्रथम भारतीय का नाम बताना आपको। तो अंतरिक्ष में जाने वाले प्रथम भारतीय कौन थे? Rakesh Sharma, option number A. Next क्या आपका अमरकंटक वो किस नदी का, अमरकंटक से किस नदी का उद्गम हुआ बताइए, अमरकंटक में कौन सी नदी का उद्गम हुआ है ये आपको बताना है। तो कौन सी नदी का हुआ है, क्या आ जाएगा इसमें? चार ऑप्शन में से बताइए जो भी आपको सही लगे।
तो इसमें आपका जो सही जवाब होगा वो आ जाएगा आपका नर्मदा आ जाएगा, ऑप्शन नंबर डी आपका बिल्कुल सही जवाब। नेक्स्ट क्या आपका, भारत और चीन को कौन सी रेखा विभाजित करती है बताइए। भारत और चीन को कौन सी रेखा विभाजित करती है आपको ये बताना है, चार ऑप्शन में से क्या आएगा। तो सभी को पता होना चाहिए, मैकमोहन लाइन है वो, यानी मैकमोहन रेखा वो भारत और चीन को विभाजित करती है। नेक्स्ट क्या आपका, भारत में लौह पुरुष के नाम से किसे जाना जाता है बताइए। भारत में लौह पुरुष के नाम से किसे जाना जाता है? पांचवी छठी क्लास से हम पढ़ते आ रहे हैं, सरदार वल्लभ भाई पटेल को, ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट क्या आपका, विक्टोरिया मेमोरियल कहां पर स्थित है बताइए। विक्टोरिया मेमोरियल कहां पर स्थित है? तो क्या आ जाएगा इसमें? तो इसमें आपका जो सही जवाब होगा वो आ जाएगा कलकत्ता में। कहां पे? Calcutta, option number D. Next क्या आपका, भारत में चाय का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य कौन सा है बताइए। भारत में चाय का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य कौन सा है? असम है, ऑप्शन नंबर डी। आर्यों ने भारत में जिस इलाके में कब्जा किया था उसको क्या कहते हैं बताइए। आर्यों ने भारत में जिस इलाके में कब्जा किया था उसको क्या कहा जाता है, ये आपको बताना है। क्या आएगा इसमें? तो इसमें आपका जो सही जवाब होगा वो आ जाएगा Sapta Sindhu, option number C. Next क्या आपका, लोकसभा का नेता होता है। लोकसभा का नेता कौन होता है बताइए। तो लोकसभा का नेता कौन होता है? तो चार ऑप्शन में से क्या आएगा इसमें? प्रधानमंत्री आ जाएगा, ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट क्या आपका, मनुष्य द्वारा अपने मनुष्य द्वारा अपने पहले अपने की गई पहली धातु थी, नहीं मनुष्य ने कौन सी धातु कौन सी धातु की सबसे पहले खोज की थी? चार ऑप्शन में से आपको ये बताना है। क्या आएगा इसमें? तो कौन सी थी वो धातु? तो वो थी तांबा थी। कौन सी थी? तांबा थी, ऑप्शन नंबर ए। हमने एक पहले क्वेश्चन किया था कि भारत में जो सस भारतीय सशस्त्र सेनाओं के सर्वोच्च कमांडर कौन होता है, तो वो भारत के राष्ट्रपति होते हैं। मैंने शायद वहां पे पीएम करवा दिया था, प्रधानमंत्री नहीं होते, भारत के राष्ट्रपति होते हैं, ध्यान रखना। नेक्स्ट क्या आपका, निम्नलिखित में से भगवान बुद्ध की मृत्यु से संबंधित है कौन सा स्थान है वो भगवान बुद्ध की मृत्यु से संबंधित, आपको ये बताना है। कौन सा आ जाएगा इसमें? तो इसमें आ जाएगा कुशीनगर आ जाएगा, ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट क्या आपका, लखनऊ कौन सी नदी के किनारे स्थित है बताइए। लखनऊ कौन सी नदी के किनारे स्थित है ये आपको बताना है।
तो क्या आएगा इसमें? तो इसमें आ जाएगा गोमती नदी के, ऑप्शन नंबर ए आ जाएगा इसमें। नेक्स्ट क्या आपका चीन की मुद्रा क्या है? चीन की मुद्रा बताइए क्या है, चार ऑप्शन में से क्या आएगा इसमें? तो चीन की मुद्रा ये है, क्या आ जाएगा इसमें? Option number B. नेक्स्ट क्या आपका इनमें से कौन सा जानवर जो पहले अंतरिक्ष में भेजा गया था? कौन सा जानवर है जो अंतरिक्ष में सबसे पहले भेजा गया था? किसको भेजा गया था? कुत्ते को। ऑप्शन नंबर बी आ जाएगा, कुत्ता आ जाएगा, dog, option number B. Richter scale में, रिक्टर स्केल से क्या मापा जाता है बताइए? रिक्टर स्केल से क्या मापा जाता है आपको ये बताना है चार ऑप्शन में से। तो भूकंप भूकंप नापा जाता है, ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट क्या आपका दक्षिण भारत की कौन सी नदी है वो भारत की गंगा कहा जाता है बताइए? दक्षिण भारत की कौन सी नदी को भारत, दक्षिण भारत की कौन सी नदी है वो दक्षिण भारत की गंगा कहलाती है बताइए? चार ऑप्शन में से क्या आएगा, क्या आ जाएगा इसमें? तो इसमें आ जाएगा कावेरी आ जाएगा, option number B, option number C sorry. Next क्या आपका भारत का सर्वोच्च सिविलियन पुरस्कार कौन सा है? भारत का सर्वोच्च सिविलियन पुरस्कार कौन सा है? तो भारत रत्न आ जाएगा इसमें, ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट क्या आपका निम्न में से कौन सा अंतरिक्ष यान का सबसे पहले अंतरिक्ष में गया? यानी निम्न में से कौन सा अंतरिक्ष यान है जो सबसे पहले अंतरिक्ष में गया था, ये आपको बताना है चार ऑप्शन में से। क्या आएगा इसमें? तो इसमें आ जाएगा कोलंबिया आ जाएगा, ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट क्या आपका मधुमलाई पुण्य स्थान कहां पर स्थित है? यानी मधुमलाई तीर्थ स्थान है एक, वो कहां पर स्थित है? चार ऑप्शन में से आपको ये बताना है कहां पर है मधुमलाई? तो ये तमिलनाडु में, ऑप्शन नंबर क्या आ जाएगा इसमें बी। नेक्स्ट क्या आपका डूरंड कप किस खेल से संबंधित है? डूरंड कप किस खेल से संबंधित है? तो ये है फुटबॉल से, ऑप्शन नंबर क्या आ जाएगा इसमें बी। तो ये तो था आज का आपका Indian Navy MR का एक ऑनलाइन प्रैक्टिस सेट, जिसमें हमने किया है पचास क्वेश्चन जो आपका पूरा पेपर है प्रीवियस ईयर का, वो मैंने करवाया आपको। अब आपको ये बताना है कि आपको ये पेपर को कैसा लगा। अगर अच्छा लगे तो इसे लाइक और शेयर जरूर करना है। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और साथ में आपको इधर एक बेल आइकन दिख रहा है उसको आपको प्रेस कर देना ताकि जब भी कोई नई जानकारी डाली जाए आपके पास उसका नोटिफिकेशन आ जाए और आप जल्द से जल्द क्या जानकारी ज्वाइन कर सको। तो आज की जानकारी में बस इतना ही, मिलते हैं एक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।